हेलो एवरीवन, एक बार फिर से स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पे। तो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं ubter staff nurse 2020 परीक्षा के बारे में। Latest Update हम देखेंगे इस जो है भर्ती से लेकर, ठीक है। तो क्योंकि यार देखिए, जो भी अपडेट इसके इस भर्ती पे आती है वो हर तरह की वीडियोज़ यहाँ पे, चाहे वो न्यूज़, कोई भी न्यूज़ आती है तो वो मैं यहाँ पे वीडियो बना के आप लोगों तक जो है आप लोगों को पहुँचा देता हूँ, ठीक है, ताकि आप लोगों को पता चल सके आखिर हो क्या रहा है इस भर्ती में, या कोई अपडेट कहाँ तक जो है कुछ अपडेट है या नहीं है, ठीक है। तो पहले हम यहाँ पे देख लेते हैं जो Latest Update या जो लेटेस्ट न्यूज़ हम इस भर्ती को लेकर देखने को मिल रही है, तो वो हम यहाँ पे देख लेते हैं। तो देखिए दोस्तों, नर्सों ने काले फीते बांधकर विरोध जताया। बेस, बेस अस्पताल अल्मोड़ा में तैनात संविदा नर्सों ने नियमितीकरण के लिए आंदोलन किया, ठीक है। यानी कि जो है, जो ऑलरेडी संविदा पे है वो जो है स्टाफ नर्स, वो भी जो है अपने नियमितीकरण के लिए आंदोलन कर रहे हैं। और जो 2621 पदों पर ubter staff nurse जो भर्ती है उस पर भी जो है जोर दिया जा रहा है कि जल्दी से जल्दी उसकी भर्ती प्रक्रिया पूरी की जाए। तो नियमितीकरण की मांग को लेकर बेस अस्पताल में तैनात संविदा नर्सों ने मंगलवार को काला फीता बांधकर काम किया और विरोध जताया। एलिंग वेलफेयर नर्सेज फाउंडेशन के आह्वान पर बेस अस्पताल की संविदा नर्सों ने बाह में काला फीता बांधकर कार्य बहिष्कार किया। इस मौके पर फाउंडेशन के अध्यक्ष गौरव कुमार ने कहा कि 12 दिसंबर 2020 को जारी विज्ञप्ति के तहत आवेदन मांगे गए थे, लेकिन परीक्षा नहीं हुई है। उन्होंने कहा कि संविदा नर्सें प्राथमिक स्वास्थ्य, सामुदायिक, जिला अस्पताल, बेस अस्पताल सहित मेडिकल कॉलेज में सेवा दे रहे हैं। इसके बावजूद उन्हें नियमित नहीं किया जा रहा है। इससे उनका भविष्य अधर में लटक गया है। फाउंडेशन बार बार प्रदेश सरकार से भर्ती प्रक्रिया शुरू करने की मांग कर रहा है, लेकिन सरकार इसे नजर नज़रअंदाज कर रही है। तो वक्ताओं ने कहा कि परीक्षा के इंतजार करते करते कई अभ्यर्थी निर्धारित आयु सीमा पार करने के करीब है। यदि परीक्षा जल्द न हुई तो वह परीक्षा से वंचित हो जाएंगे। तो उन्होंने आरोप लगाया कि आउटसोर्स कंपनियों की ओर से संविदा कर्मियों को नियमित रूप से वेतन नहीं दिया जा रहा है। उन्होंने नर्सिंग भर्ती जल्द शुरू करने, आउटसोर्स संविदा कर्मियों को नियमित करने, समय पर वेतन देने की मांग की। वहां प्रदर्शन करने वालों में इतने लोग जो है मौजूद थे। और बागेश्वर का भी देख लेते हैं, यहाँ पे स्टाफ नर्सों ने जताया विरोध, ठीक है। तो प्रदेश में स्टाफ नर्सों के 2621 पदों पर वर्षवार के माध्यम से नर्सिंग भर्ती जल्द करवाने में हो रही देरी को लेकर संविदा एवं बेरोजगार नर्सेज संगठन के सदस्यों ने दूसरे दिन भी विरोध जताया। नर्सों ने जो है वहाँ पर काला भी फाता काला फीता बांधकर यहाँ पे कार्य किया। स्टाफ नर्सों ने भर्ती के लिए 27 से आंदोलन की चेतावनी दी है। उनका कहना है कि पिछले 10-15 वर्षों से संविदा, उपनल, एनएचएम सहित अन्य आउटसोर्स के माध्यम से स्टाफ नर्स पूरे प्रदेश में दुर्गम, अति दुर्गम, पीएचसी, सीएचसी, जिला अस्पताल, मेडिकल कॉलेजों में सेवा दे रहे हैं। शासन से भर्ती के लिए 12 दिसंबर 2020 को विज्ञप्ति निकली थी। इसके बाद से तीन बार जो है लिखित परीक्षा की विज्ञप्ति को निरस्त किया जा चुका है, ठीक है। तो यहाँ पे ये देखिए इन्होंने भी जो है साफ साफ कहा है कि जब तक वो सरकार उनकी मांग को पूरा नहीं करती है वह संघर्ष जो है करते रहेंगे। तो कल दून में प्रदेशव्यापी जो है आंदोलन शुरू करेंगे बेरोजगार नर्सेज, ठीक है। तो यहाँ पे जो एलिंग वेलफेयर नर्सेज फाउंडेशन के बैनर तले बेरोजगार नर्सेज 28 जुलाई से प्रदेशव्यापी आंदोलन शुरू करने जा रहे हैं। फाउंडेशन अध्यक्ष बबलू ने प्रदेश के सभी बेरोजगार नर्सेज, एनएचएम, उपनल, आउटसोर्सिंग और निजी अस्पतालों के तहत काम करने वाले बेरोजगार नर्सेज से 28 जुलाई को देहरादून में एकत्र होने की अपील की। बताया कि दो साल पहले 12 दिसंबर 2020 को नर्सिंग अधिकारी के 2621 पदों पर भर्ती निकाली थी, जिसे अभी तक पूरा नहीं किया गया। इसके विरोध में प्रदेशव्यापी आंदोलन किया जाएगा। तो ये Latest Update जो है देखने को मिल रही है उत्तराखंड स्टाफ नर्स भर्ती को लेकर।